हेलो एवरीवन, तो आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं लीनियर अलजेब्रा के क्वेश्चन जो कि हमारे डिटर्मिनेंट से हैं। तो हम क्वेश्चन को बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो देखिए हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, if A the invertible matrix, अगर हमारे पास ए इन्वर्टिबल मैट्रिक्स है एंड सिमेट्रिकल मैट्रिक्स, तो हमारे पास ए इन्वर्टिबल या सिमेट्रिकल है। तो अगर हमारे पास ए इन्वर्टिबल मैट्रिक्स है तो इन्वर्टिबल सुनते ही हमारे मन में क्या आ रहा है कि भी ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। पहली चीज तो हमारे मन में यही आ रहा है ना कि ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। और सेकंड चीज कुछ एक और आ रही है ना कि हमारे मन में कि A into A transpose equal to क्या होगा, आइडेंटिटी होगा ना, क्योंकि इन्वर्टिबल मैट्रिक्स है, ठीक है। साथ में बोल रखा है कि सिमेट्रिकल मैट्रिक्स है। अगर सिमेट्रिकल मैट्रिक्स है तो हमारे मन में आ रहा है कि ए ट्रांसपोज इक्वल टू ए, एक इक्वल होगा हमारे पास, ठीक है जी। तो अब फर्स्ट ऑप्शन हमारे पास क्या है कि ए इज सिमेट्रिकल, कि पूछ रहा है कि ए हमारे पास सिमेट्रिक, ए इनवर्स सिमेट्रिकल बनेगी या नहीं बनेगी, और साथ में कह रहा है बी ऑप्शन में A inverse is skew symmetrical and third option is also given A square minus two A plus I equal to zero and fourth option is none of the above. तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन में कह रहा है कि A inverse is symmetrical, check करते हैं कि ए इनवर्स हमारी सिमेट्रिकल बनेगी या नहीं बनेगी। तो फर्स्ट ऑप्शन को डिस्कस करते हैं कि A inverse symmetrical means A inverse का अगर मैं ट्रांसपोज निकाल दूं, अगर उसी के इक्वल आ जाएगा तो हमारे पास कह देंगे ना कि ए इनवर्स हमारे पास क्या सिमेट्रिकल मैट्रिक्स है। और हमें पता है कि जो हमारे पास इनवर्स होता है और ट्रांसपोज होता है, हम दोनों को हम क्या कर सकते हैं, इंटरचेंज। तो A transpose equal to A inverse, और साथ में हमें क्या गिवन है कि A transpose equal to A, तो अगर यहाँ पे रिप्लेस करते हैं तो क्या आ जाएगा हमारे पास ए इनवर्स। तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास ए इनवर्स का ट्रांसपोज, वो क्या किसके इक्वल आ गया, ए इनवर्स के। दैट इंप्लाई हम यहाँ से कह सकते हैं कि जो हमारे पास ए इनवर्स है वो कैसी मैट्रिक्स है, सिमेट्रिकल मैट्रिक्स है। क्लियर? देखिए तो फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारे पास ट्रू। तो सेकंड ऑप्शन में क्या रखा है कि A inverse is skew symmetrical, ऐसे तो नहीं हो सकता ना, या तो हमारे पास सिमेट्रिकल बनेगी या स्क्यू सिमेट्रिकल बनेगी। अगर दोनों बनेगी तो हमारे पास मैट्रिक्स कैसी बन जाएगी, जीरो मैट्रिक्स। आपको रिजल्ट पता है, अगर दोनों मैट्रिक्स, कोई मैट्रिक्स सिमेट्रिकल भी है स्क्यू सिमेट्रिकल, तो हमारे पास जीरो मैट्रिक्स बन जाएगी। मींस जीरो मैट्रिक्स बनेगी तो हमारे पास इन्वर्टिबल नहीं बनेगी, लेकिन हमें दिया गया इन्वर्टिबल है। तो अगर अगर हम इसे प्रूव करना है तो हम मान लेते हैं कि let A inverse is skew symmetrical, sorry writing थोड़ी इतनी अच्छी है मेरी। मान लेते हैं कि हमारे पास जो ए इनवर्स है वो क्या है, स्क्यू सिमेट्रिकल है।
अगर स्क्यू सिमेट्रिकल है means A transpose A inverse का ट्रांसपोज माइनस ए इनवर्स के इक्वल आ जाएगा। और तो फर्स्ट कंडीशन में देखिए हमारे पास क्या गिवन है, जो हमने फर्स्ट ऑप्शन निकाला कि ए हमारे पास सिमेट्रिकल मैट्रिक्स है। अगर ऊपर जो गिवन कंडीशन है तो उसके अकॉर्डिंग हमारे पास जो ए इनवर्स है वो सिमेट्रिकल बन रही है, मींस ए इनवर्स सिमेट्रिकल बन रही है, यानी यहाँ से हम इसको नंबर वन दे तो A inverse transpose equal to A inverse. अगर हम इसको वन और टू को हम अगर ऐड करते हैं तो हमारे पास क्या रिजल्ट आएगा, A inverse transpose equal to zero matrix आ जाएगा। It means हम कह सकते हैं कि A inverse equal to zero matrix. ये तो हमारे पास क्या हो जाएगा, अनर्थ, क्योंकि हमारे पास क्या है, ए हमारे पास इन्वर्टिबल मैट्रिक्स है, ठीक है। तो यहाँ से तो हमारे पास अनर्थ आ जाएगा, क्योंकि किसी भी मैट्रिक्स का इनवर्स जीरो नहीं आ सकता, क्योंकि जीरो आ जाएगा तो यहाँ से हम अगर आएगा तो हमारा डिटरमिनेंट जीरो हो जाएगा, इसका इनवर्स एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, तो हमारे पास जो ए इन्वर्टिबल ही नहीं बनेगा, तो ये ऑप्शन तो हो जाएगा हमारे पास रॉन्ग। तो अगर बी रॉन्ग हो गया तो ए हमारा ठीक है, तो डी हमारे पास क्या हो जाएगा, ऑल्सो रॉन्ग। तो देखिए फर्स्ट फर्स्ट भी हो गया हमारा, सेकंड भी हो गया और फोर्थ भी हो गया। तो अब अब बचा हमारे पास ऑप्शन थर्ड। ऑप्शन थर्ड में देखिए क्या कह रखा है हमें कि ए इस रिलेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, हमारा जो हमें रिलेशन दिया गया है उसको सेटिस्फाई कर रहा है। मीन्स अगर हम बोलें कि जो ए की हमारे पास एनालिटिकल पॉलिनोमियल है वो क्या है, x square minus two x plus one, means इसको ए सेटिस्फाई कर रहा है तो ये ए की एनालिटिकल पॉलिनोमियल बन जाएगी। अगर हम इसकी कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल निकालें, ए की characteristic polynomial of A x, तो वो हमारे पास क्या होगी, अगर इसको हम फैक्टर करते हैं तो x minus one का होल स्क्वायर, तो या तो हमारे पास क्या होगी, x minus one होगी और या हमारे पास x minus two का होल स्क्वायर होगी, x minus one का होल स्क्वायर। तो इन दोनों में से एक पॉसिबिलिटी हो सकती है, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है। अगर हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल ये है तो अगर यहाँ से तो आइगन वैल्यू हमारे पास क्या बन रही है, लैम्डा इक्वल टू वन, यहाँ से भी हमारे पास क्या बन रही है, lambda equal to one eigen value बन रही है। लेकिन जरूरी नहीं है ना कि हमारे पास जो मैट्रिक्स इन्वर्टिबल भी हो और सिमेट्रिकल भी हो जिसकी आइगन वैल्यू वन बने, जरूरी नहीं है ना। हम एग्जांपल ले लेते हैं, ए को टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स वन और टू, मैंने मैट्रिक्स लिया टू क्रॉस टू की, ये हमारे पास कैसी मैट्रिक्स है, इन्वर्टिबल मैट्रिक्स है क्योंकि इसका डिटरमिनेंट टू आ रहा है, और साथ में हमारे पास कैसे सिमेट्रिकल मैट्रिक्स है क्योंकि हमारे पास जो यहाँ भी जीरो है और यहाँ भी जीरो है, तो इसका A transpose equal to A आ जाएगा। तो ये ऑप्शन भी हो जाएगा हमारे पास रॉन्ग, तो इसका हमारे पास जो फर्स्ट ऑप्शन है वो हो जाएगा ट्रू। तो देखिए हमारे पास सेकंड क्वेश्चन क्या है, let A and B be n cross n matrix such that हमें एक रिलेशन दिया गया है where I the identity matrix then which of the following statements are true. हमें बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट हमारे पास ट्रू है। तो देखिए हमें एक रिलेशन दिया गया है, तो सेम क्वेश्चन हमारा इसी फॉर्मेट पे बेस दिसंबर 2023 में आया था। अब की बार एग्जाम में इसी फॉर्मेट पे बेस था। इसी जो हम इसमें आइडेंटिटी यूज करेंगे या जो प्रॉपर्टी यूज करेंगे वही प्रॉपर्टी पे हमें जो दिसंबर का क्वेश्चन था वो डील करना था। तो क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या है इसमें, इसमें हमें रिलेशन दिया गया है B A plus B square equal to I minus B A square. तो हमसे पूछ रहा है कि ए नॉन सिंगुलर होगा, बी नॉन सिंगुलर होगा, A B A plus B के बारे में और ए डॉट बी के बारे में। तो देखिए अगर मैं जो ये टर्म है इसको लेफ्ट में लेके आता हूं तो हमारे पास क्या बनेगा, B A plus B square plus B A square equal to identity. अगर इसमें से हम बी कॉमन निकालते हैं, बी कॉमन निकाल सकते हैं ना आगे से, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, A plus B plus A square equal to identity matrix. तो जो ये स्टेप है ना, ये स्टेप मेन है इसमें। अगर हम इसमें डिटरमिनेंट लगाते हैं, देखिए determinant of B A plus B plus A square equal to determinant I. I का डिटरमिनेंट हमारे पास क्या होता है, वन। तो इस पूरी मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट हमारे पास क्या आ रहा है, वन आ रहा है। मीन्स ये पूरी मैट्रिक्स हमारे पास कैसी है, नॉन सिंगुलर, क्योंकि डिटरमिनेंट क्या आ रहा है इस मैट्रिक्स का पूरा, पूरे का डिटरमिनेंट कितना आ रहा है, वन आ रहा है। यानी जो हमारे पास ये रिलेशन था, ये वाला रिलेशन जो अंदर है डिटरमिनेंट के, तो उसका डिटरमिनेंट वन आ रहा है, तो ये पूरा का पूरा हमारे पास क्या बनेगा, नॉन सिंगुलर। ठीक है, और हमें एक प्रॉपर्टी का पता है जो डिटरमिनेंट की one of the most important property है कि डिटरमिनेंट को हम क्या कर सकते हैं, अलग अलग कर सकते हैं, अलग अलग कर सकते हैं। अगर हम इसको अलग अलग करते हैं तो देखिए हमारे पास क्या आएगा, determinant of B plus A plus B plus A square equal to one. Means हम ये कह सकते हैं कि ये भी नॉन सिंगुलर बनेगा हमारे पास और ये भी मैट्रिक्स हमारे पास क्या बनेगा, नॉन सिंगुलर। तो देखिए यहाँ से कि हमारे पास एक चीज क्लियर कट आ रही है कि B is non singular, non singular. तो यहाँ से हमें क्लियर कट पता चल रहा है कि बी हमारे पास नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स बनेगी। लेकिन हम ए के बारे में कुछ नहीं कह सकते ना, क्योंकि हमें हमारे पास जो कंडीशन निकल के आई है वो क्या आई है, बी के बारे में निकल के आई है और A plus B plus A square के बारे में भी निकल के आई है। ये भी हमारे पास कैसी मैट्रिक्स है, नॉन सिंगुलर है। तो ये हमारे पास जो ऑप्शन बी है वो हो जाएगा ट्रू। तो देखिए अब हम डिस्कस करते हैं हमारे ऑप्शन ए, सी और डी को। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं ए को, कि ये कह रहा है कि अगर ये रिलेशन हमारे पास सेटिस्फाई हो रहा है तो क्या ए नॉन सिंगुलर होगा? जरूर नहीं है ना। अगर यहाँ पे हम, अगर आप नेट का कभी पेपर दे रहे हो तो आप बड़े एग्जाम्पल को भी मत सोचिए, आप सोचिए सबसे पहले बिल्कुल इजी इजी एग्जाम्पल जैसे आइडेंटिटी मैट्रिक्स, जीरो मैट्रिक्स। आपको कॉन्ट्राडिक्ट करना है तो सबसे अच्छा होता है जीरो आइडेंटिटी, जो सिंपल सिंपल मैट्रिक्स होती है, क्योंकि हमें उनमें कैलकुलेशन करना बहुत ईजी होता है। तो अगर देखिए ये कह रहा है कि ए इज नॉन सिंगुलर, अगर मैं ए को सिंगुलर लेके चलता हूँ, देखिए मैंने क्या चूज किया, मैंने बी को चूज किया आई मैट्रिक्स। क्यों? क्योंकि अगर मैं आई को आई का स्क्वायर करता हूँ तो हमारे पास दोनों साइड क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। और बी को मैं चूज कर, ए को चूज कर लेता हूँ जीरो मैट्रिक्स, तो ये हो जाएगा हमारे पास बी ए जीरो बन जाएगा, और हमारे पास बी ए का स्क्वायर भी क्या बन जाएगा, जीरो बन जाएगा। इट मीन्स अगर हम कहें कि ए ऑप्शन के लिए अगर मैं ए को जीरो मैट्रिक्स चूज करता हूँ और बी को हम चूज कर लेते हैं आई मैट्रिक्स, तो हमारे पास जो ऊपर वाला रिलेशन है वो सेटिस्फाई हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि ए फर्स्ट ऑप्शन है ए इज नॉन सिंगुलर, लेकिन हमारे पास तो क्या बन गई, सिंगुलर बन जाएगी ए, तो ये ऑप्शन भी हो जाएगा हमारे पास इनकरेक्ट। देखिए अब ऑप्शन थर्ड को, ऑप्शन थर्ड में कह रखा है कि A plus is non singular, A plus B के बारे में बात कर रहा है, लेकिन हमारे पास कंडीशन निकल के आई है बी के बारे में, और साथ में हमारे पास क्या निकल गई A plus B plus A square के बारे में, कि दोनों नॉन सिंगुलर होगी, ठीक है। लेकिन ये कह रहा है A plus B is non singular, तो हम इसको डिस्कस करते हैं। देखिए अगर मैं ए को चूज कर लूं कुछ ऐसी मैट्रिक्स हम्म कि ए को मैं माइनस आई चूज कर लूं और बी को चूज कर लेते हैं आई मैट्रिक्स, तो देखिए तो आई का स्क्वायर करेंगे आई के इक्वल, यानी ये दोनों टर्म तो हो जाएंगे हमारे पास इक्वल, बोथ जो left hand and right hand side, ठीक है। लेकिन क्या जब हम ए बी करते हैं और जब हम बी ए करते हैं तो हमारे पास क्या आएगा, माइनस आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ठीक है जी। और यहाँ पे हम करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास, बी, बी हमारे पास क्या आइडेंटिटी मैट्रिक्स है और ए हमारे पास क्या है, माइनस आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, यानी हमारे पास क्या आ जाएगी आइडेंटिटी का स्क्वायर, यानी हमारे पास ओवरऑल क्या आ जाएगी माइनस आई, तो ये भी इससे कैंसिल हो जाएगी, मीन्स ये जो ऊपर वाले रिलेशन है उसको सेटिस्फाई कर रहे हैं, लेकिन दोनों का सम कर रहे हैं तो हमारे पास क्या आ रहा है, ए प्लस बी क्या आ जाएगा हमारे पास जीरो आ जाएगा, यानी हमारे पास नॉन सिंगुलर और सिंगुलर आ जाएगा, लेकिन ये तो कह रहा है कि सिंगुलर आएगा, तो ये भी ये ऑप्शन भी हमारे पास क्या हो जाएगा इनकरेक्ट। डी ऑप्शन तो हमारे पास ऑल्सो इनकरेक्ट हो जाएगा बाय अब वो जो हमने डिस्कस किया है, जो हमारे पास ए ऑप्शन है उसके अकॉर्डिंग हमारे पास क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो जाएगा। तो जो इसका ऑप्शन था वो बी ऑप्शन है कि बी इज नॉन सिंगुलर, वही हमारे पास क्या होगा correct option. Thank now we will discuss our next question. तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, let A be the n cross n matrix of rank one, let alpha equal to determinant of I plus A, और आई हमारे पास कैसे आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, और बीटा हमारे पास डिफाइन किया गया है ट्रेस ऑफ ए।
और हमसे पूछा गया कि कौन सा ऑप्शन हमारे पास ट्रू है, इज ट्रू, यानी एक ऑप्शन हमारे पास क्या बनेगा, ट्रू बनेगा। तो ऐसा ऐसा क्वेश्चन पेपर में मोस्टली आता है जहाँ पे हमें थोड़ा सा डाटा दिया गया होता है और पूछा गया होता है कि हमारे पास कौन सा ऑप्शन ट्रू बनेगा। और वहां पे मोस्टली एक ऑप्शन हमारा क्या होता है, ट्रू होता है। और बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे पास एग्जैक्ट वैल्यू आती है, जैसे मींस कि पूछ लेते हैं कि डिटरमिनेंट क्या बनेगा, ट्रेस क्या बनेगी, समथिंग ऐसा पूछा होता है, मींस एग्जैक्ट वैल्यू आएगी। तो हमें क्या करना होता है कि हमें कॉन्ट्राडिक्ट के लिए एक सिंपल सा एग्जांपल चूज करना होता है और जिस, जिससे हमारे पास क्या हो जाए, maximum number of option discard हो जाए। तो देखिए ए हमारे पास कैसी मैट्रिक्स है, एन क्रॉस एन की ऑफ रैंक वन। तो मैं एक ऐसी मैट्रिक्स चूज करता हूँ जिसका रैंक वन है। तो मैंने एक मैट्रिक्स चूज करी टू जीरो जीरो जीरो, मैंने टू क्रॉस टू की लिया, आप थ्री क्रॉस थ्री की भी लेके डील कर सकते हैं, लेकिन मैं टू क्रॉस टू की लेके डील कर रहा हूँ ताकि इजी हो जाए मेरे लिए। तो देखिए अगर मैं ए प्लस आई का डिटरमिनेंट निकालता हूँ, यानी determinant of A plus I, तो वो क्या हो जाएगा हमारे पास, डिटरमिनेंट ऑफ डिटरमिनेंट ऑफ इसमें आई को जोड़ते हैं तो हमारे पास क्या हो जाएगा, टू क्रॉस टू की जोड़नी है हमारे पास, तो, तो two plus one zero zero और वन, यानी हम कह सकते हैं डिटरमिनेंट हमारे पास कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। यानी हमारे पास जो अल्फा की वैल्यू वो, वो आ जाएगी थ्री। और बीटा निकालते हैं, बीटा क्या है हमारे पास, ट्रेस ऑफ ए, यानी ट्रेस ऑफ ए निकालें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, टू। तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन में क्या रखा है कि बीटा माइनस अल्फा, यानी बीटा माइनस अल्फा करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, माइनस वन, तो ये ऑप्शन तो हो जाएगा हमारे यहाँ से डिस्कार्ड। ये कह रहा है कि alpha minus beta equal to one, alpha minus beta तो वन, ये ऑप्शन हो जाएगा हमारे पास ट्रू। चेक करेंगे भी हमारे पास ट्रू बन भी रहा है नहीं बना, पहले हम सी और डी को चेक करेंगे। अगर हमारे सी और डी रॉन्ग हो जाएंगे तो हमारा जो बी ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, हमारे पास ट्रू हो जाएगा। पहले हम एक बार सी और डी को चेक करते हैं। तो देखिए अल्फा हमारा क्या है, लेस देन है बीटा प्लस वन, यानी अल्फा, अल्फा हमारे पास क्या है, थ्री, थ्री क्या वो लेस है टू प्लस वन से, नहीं, क्योंकि वो तो इक्वल है, तो ये भी ऑप्शन हमारे पास क्या हो जाएगा, रॉन्ग। डी कह रहा है कि जो अल्फा है यानी थ्री, वो क्या ग्रेटर है हमारे पास टू प्लस वन से, नहीं, लेस है, वो हमारे पास इक्वल का जो इक्वलिटी आ रही है ना, तो ये ऑप्शन भी हमारे पास क्या हो जाएगा, रॉन्ग। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि एक एग्जाम्पल लिया हमने छोटा सा और हमारे क्या हो रहा है, तीन ऑप्शन डिस्कार्ड हो रहे हैं, तो हमारा जो ऑप्शन बी है वो क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास तीन ऑप्शन डिस्कार्ड हो चुके हैं। ठीक है, तो अगर हम इसको कंसेप्ट को डिस्कस करें तो, तो कंसेप्ट हमारा थोड़ा लेंथी हो जाता है। तो पेपर में हमें ऐसे डील नहीं करना है, क्योंकि हमें पेपर में कम से कम समय में क्वेश्चन निकालना है। तो हम ऐसे ऐसे क्वेश्चनों को हम एग्जाम्पल लेके डील करेंगे कि हमारे पास जो मैक्सिमम नंबर ऑफ ऑप्शन है वो डिस्कार्ड हो जाए। तो अगर हम इसको कंसेप्ट वाइज डिस्कस करें तो देखिए क्या होगा। तो मैं पहले इसको इरेज कर देता हूँ।
तो देखिए हमारे पास क्या दिया गया है, जो हमारे पास ए है वो कैसी मैट्रिक्स है, एन क्रॉस एन की, और जिसका रैंक क्या है, वन है। तो मैं मानता हूं कि अगर हमारे पास ए एन क्रॉस एन की मैट्रिक्स है और उसका रैंक वन है, इट मीन्स उसके जो आइगन वैल्यू आएगी वो क्या होगी, एक तो हमारे पास कैसी होगी, नॉन जीरो, और बाकी सारी आइगन वैल्यू क्या हो जाएंगी, जीरो हो जाएंगी ना। तभी हमारे पास क्या बन रहा है, रैंक वन बन रहा है। तो इसकी हम सेट ऑफ आइगन वैल्यू मानते हैं। तो मैंने क्या माना है, इसकी जो आइगन वैल्यू का सेट है वो माना मैंने, एक को तो मान लिया मैंने लैम्डा, लैम्डा हमारे पास कैसा है, नॉन जीरो है, बाकी को सभी को क्या, क्या मान लिया मैंने, जीरो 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 माना है क्या है वो हमारे पास है, क्योंकि हमारे पास जो मैट्रिक्स है वो एक एन क्रॉस एन के रैंक वन है। तो हम कहेंगे कि जो ये जीरो है हमारे पास वो कितने टाइम आएंगे, एन माइनस वन टाइम आएंगे। अगर हमारे पास एन क्रॉस एन की मैट्रिक्स है तो ये हमारे पास क्या बन गया, set of eigen value of A. ठीक है जी। तो देखिए मैं एक बी मैट्रिक्स डिफाइन करता हूँ। बी मैट्रिक्स मैंने डिफाइन करी कैसी, आई प्लस ए। ठीक है जी। तो मैं बी की आइगन वैल्यू निकाल लूं, जबकि हमारे पास ए की आइगन वैल्यू दी गई है, तो हम इस रिलेशन से निकाल सकते हैं। तो बी की जो आइगन वैल्यू का सेट है वो क्या आएगा हमारे पास, अगर हम यहाँ पे लैम्डा पुट करते हैं तो जो एक आई की आइगन वैल्यू वन है और ए की हमारे पास लैम्डा है, तो हमारे पास फर्स्ट आइगन वैल्यू आ जाएगी वन प्लस लैम्डा। बाकी आइगन वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएंगी, जब हम यहाँ पे ए की आइगन वैल्यू को जीरो पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएंगी, आई की आइगन वैल्यू हमारे पास वन है और ए की आइगन वैल्यू हमारे पास क्या है, जीरो। तो यानी हमारे पास आइगन वैल्यू आ जाएंगी one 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 up to one. कितने टाइम हमारे पास ये आ जाएगी हमारे पास एन माइनस वन टाइम्स। तो ये हमारे पास कितनी थी, एन माइनस वन टाइम्स थी, इसलिए। तो देखिए अगर मैं बी का डिटरमिनेंट निकालूं, अगर मैं डिटरमिनेंट निकालते हैं तो बी का डिटरमिनेंट क्या आएगा हमारे पास, प्रोडक्ट ऑफ आइगन वैल्यूज। तो अगर हम सभी आइगन वैल्यू की मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वन प्लस लैम्डा। यानी हम कह सकते हैं अल्फा की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, वन प्लस लैम्डा, जबकि आइगन वैल्यू हमारे पास ए की क्या है, लैम्डा। और बीटा हमें डिफाइन किया गया है ट्रेस ऑफ ए। अगर मैं यहां से ट्रेस निकालूं ए की, ट्रेस ऑफ ए निकाले तो हमारे पास क्या होता है, वो होता है सम ऑफ आइगन वैल्यूज। तो अगर हम सभी की आइगन वैल्यू का सम करें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, लैम्डा। तो यहाँ से हमारे पास जो ट्रेस ऑफ ए उस वो हमें क्या दिया गया, वो दिया गया बीटा। तो यहाँ से हमारे पास दो रिलेशन आते हैं कि alpha equal to one plus lambda और बीटा हमारे पास आ जाता है लैम्डा। तो यहाँ पे अगर लैम्डा को हम बीटा से रिप्लेस करें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वन प्लस बीटा, यानी alpha equal to one plus beta. और यहाँ से हम निकाल ले alpha minus beta equal to one. तो ये ऑप्शन हमारे पास जो बी है वो हो जाएगा ट्रू। तो हमें बाकी ऑप्शन को डिस्कस करने की जरूरत ही नहीं है। तो।